Hello Friends, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Tech Digital Aryan में। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि आप NSDL का फर्स्ट पार्टी यानी NSDL का ब्रांच आईडी कैसे ले सकते हैं और इसमें क्या-क्या अच्छाइयाँ हैं और क्या-क्या आपको तकलीफ़ों का सामना करना पड़ सकता है। तो आप ये वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको पता चल सके कि आपको NSDL का फर्स्ट पार्टी यानी मेन ब्रांच आईडी लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, मेरे चैनल पर एक गिवअवे चल रहा है जिसमें आप लकी विनर होने पर आप जीत सकते हैं Fino payment bank, Spice Money, RNFI, UTI PAN card, NSDL Pan Center, multi recharge कंपनियों की आईडी, इन सभी कंपनियों की आईडी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट पा सकते हैं। तो अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, जल्दी से जाइए वो वीडियो देख लीजिए और आप जो है चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल बटन को प्रेस कर कर उस वीडियो के पार्टिसिपेट हो जाइए, जिससे आप लकी विनर होने पर इन सभी कंपनियों की आईडी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट जीत सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे NSDL branch ID यानी 1st Party Portal के बारे में। बहुत से लोग आपको बोलते हैं कि मैं NSDL का ब्रांच आईडी दिला दूंगा, लेकिन आपको जो है सावधान रहना है, आपको पहले उसके बारे में पूरी तरीके से पता कर लेना है कि NSDL 1st Party Portal कहाँ पर लॉगिन होगा, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा लोगों का साथ धोखाधड़ी होते रहता है। NSDL का जो ब्रांच आईडी है उसका इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिखता है और यहाँ पर जो आईडी पासवर्ड आपका लॉगिन होता है ये आपका NSDL का ब्रांच आईडी लॉगिन होता है, जिसका जो है यूआरएल आप देख सकते हैं online service dot N S D L dot com होता है। यहाँ पर आपको अपना यूजर आईडी और यहाँ पर पासवर्ड और कैप्चा डालकर लॉगिन करना होता है। जैसे ही आप लॉगिन करते हैं तो इस तरीके से आपको इंटरफेस दिख जाएगा। ये मेरा खुद का NSDL का ब्रांच आईडी सेंटर है। यहाँ पर आपको लेफ्ट में आपका नेम दिख जाएगा और यहाँ पर आपका ब्रांच का कोड दिख जाएगा और यहाँ पर ऐसा इंटरफेस दिख जाएगा। यहाँ पर आपको अप्लाई करने के लिए आना है तो यहाँ पे थर्ड नंबर पर आपको उनचास ए फॉर्म दिख जाएगा। अगर न्यू पैन कार्ड अप्लाई करना है तो यहाँ पर ये चीज़ आपको फिल करना होगा। ये ऐसा इंटरफेस दिख रहा है, यानी ये आपका NSDL का ब्रांच आईडी पोर्टल है, ये देख लीजिएगा। चलिए, और यहाँ पर आपका आईडी मिलेगा। यहाँ पर जैसे ही आप फॉर्म अप्लाई करते हैं तो रिसिप्ट हैंड टू हैंड मिल जाएगा। उसके बाद से आपको फॉर्म फिलअप कर कर उसके बाद से एक और आईडी पासवर्ड मिलेगा और वहाँ पर जाकर आपको जो है अपना पीडीएफ जो है अपलोड करना पड़ेगा। यहाँ पर जो भी आपका अपलोड होगा तो सारा पीडीएफ आपको कंपनी के पास जाएगा। ठीक है, इस तरीके से आपका NSDL का 1st Party Portal दिखता है। अब चलिए हम लोग बात कर लेते हैं कि NSDL का 1st Party Portal लेकर आपके लिए ज़रूरत है या नहीं, आप इससे क्या-क्या फ़ायदे हैं और इसमें क्या-क्या नुकसान है उसके बारे में भी मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि NSDL का 1st Party Portal लेकर आप जो भी पैन कार्ड अप्लाई करते हैं उसका रिसिप्ट जो है सेम टाइम में मिल जाता है। दूसरी हम लोग बात करते हैं, यहाँ पर अप्लाई कर कर पैन कार्ड जो है आप उन सभी व्यक्ति का भी पैन कार्ड अप्लाई कर सकते हैं जिनकी उम्र 18 साल से कम है।
साथ ही साथ उन व्यक्ति का भी पैन कार्ड अप्लाई कर सकते हैं जिनका आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक्ड नहीं है। और उसके बाद से उन व्यक्ति का भी अप्लाई पैन कार्ड कर सकते हैं जिनका जो है साइन करने नहीं आता है, जो पढ़े लिखे नहीं रहते हैं, उनका भी पैन कार्ड अप्लाई कर सकते हैं। तीसरी हम लोग खासियत, पांचवी खासियत की बात करते हैं तो NSDL का पैन कार्ड से अगर डायरेक्ट पैन आईडी अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर जो आपका पैन नंबर जो है मेल पर दो से तीन दिन तक आ सक, आ जाता है बिल्कुल, और सात से दस दिन तक होम डिलीवरी हो जाता है। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि यहाँ पर पैन कार्ड के जो चार्जेस होते हैं वो क्या होते हैं। तो यहाँ पर पैन कार्ड अप्लाई करने के जो 1st Party Portal होता है, यहाँ पर जो पैन कार्ड का जो चार्जेस होता है वो एक सौ सात रुपये होते हैं। और वहीं पर अगर बात करते हैं कमीशन पे, तो यहाँ पर जो आपको छः से आठ रुपये तक कमीशन मिलता है। हर अलग अलग कंपनी का कमीशन अलग अलग होता है। इसमें जो है कंपनियों का जो आईडी होती है वो अलग अलग कंपनियों के अलग अलग चार्जेस होते हैं। इस कंपनी के आईडी को लेने के लिए NSDL का जो ब्रांच आईडी है उसको लेने के लिए क्या चार्जेस होते हैं, तो इसको आईडी लेने के लिए इसमें जो है तीन हज़ार से पाँच हज़ार रुपये तक इसका चार्ज होते हैं, क्योंकि इसमें अलग अलग कंपनियां होती हैं, इंटीग्रेटेड कंपनियां हैं आपकी। वहीं पर अगर बात करें तो वर्टिक्स है, स्टील सिटी है, इन सभी कंपनियों की आईडी जो है इस पोर्टल पर लॉगिन होने के लिए देती हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं इसमें क्या क्या आपको निगेटिव पॉइंट है जो आपको परेशानियां भी कर सकती हैं। तो सबसे पहले मैं आपको क्लियर कर दूं, इस पोर्टल को लेने के लिए आपको जो चार्जेस है तीन हज़ार से पाँच हज़ार रुपये, जो थोड़ा सा चार्ज ज़्यादा लगते हैं। दूसरी अगर पॉइंट की हम लोग बात कर लेते हैं कि इसमें जो अभी आप पैन कार्ड जो है अप्लाई करते हैं तो अगर आपके पास पैन कार्ड ज़्यादा आते हैं, यानी अगर आपके मंथ में मिनिमम जो है आपको डेढ़ सौ से दो सौ पैन कार्ड अप्लाई करने ही पड़ेंगे, उससे कम पैन कार्ड अप्लाई करते हैं तो आपकी आईडी ब्लॉक कर दी जाती है। ये लोग जो लोग भी आईडी देते हैं वो लोग आपको नहीं बताते हैं, लेकिन ये बाद में एक कंडीशन आपको मेल पे मिलता रहेगा। साथ ही साथ इसमें मैं आपको बता दूं कि इसमें जो भी आप पैन कार्ड अप्लाई करेंगे उसका फोटो क्वालिटी सब चीज़ साफ सुथरा देखकर ही अप्लाई कीजिएगा, अदरवाइज आपका जो भी फॉर्म रिजेक्टेड होता है तो उसमें पेनल्टी भी लग सकती है। तीसरी बात हम लोग बात करते हैं तो इसमें जो भी आप पैन कार्ड अप्लाई करते हैं उसको मंथ के एंड में यानी महीने के लास्ट में आपको पैन कार्ड कोरियर करना पड़ेगा। अदरवाइज अगर कोरियर में लेट होता है, आपको वहाँ पे कोरियर आपका नहीं मिलता है तो यहाँ पर आपको पेनल्टी यानी चार्जेस एक्स्ट्रा पे करने होते हैं। और इस पैन कार्ड का पोर्टल लेने के लिए इसमें जो टाइम लगता है वो पंद्रह से बीस दिन तक का समय लगता है। उसके बाद से ये वेरिफिकेशन होने के बाद से ये पोर्टल आप ले सकते हैं। तो ये सब शेड्यूलमेंट होता है NSDL का 1st Party Portal लेने के लिए। अगर आप इन सभी कंफ्यूजन से बचना चाहते हैं तो आप NSDL का थर्ड पार्टी पोर्टल ले सकते हैं। और एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि इसमें NSDL का 1st Party Portal में आप Retailers, Distributor और Master Distributor जैसा आईडी नहीं बना सकते हैं। इसमें केवल आप एक ही आईडी बना आपकी बनती है और वो आप आईडी आप खुद यूज कर सकते हैं। यानी अगर आप चाहें तो Retailer, Distributor, Master बनाने के लिए तो आप इस NSDL की ऑफिशियल पेज पर आप नहीं बना सकते हैं, आपको एक आईडी मिलेगी, आप सिंगल यूज कर सकते हैं।
अगर आप इन सभी कंपनी इससे बचना चाहते हैं, इन नुकसान से बचना चाहते हैं, आप पेनल्टी से बचना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि कोरियर करना नहीं पड़े, तो आप, मैं आपको बता दूं, यहाँ पर आपको panaryan.in पर जाकर आप लॉगिन कर सकते हैं। इसका भी मैं लिंक नीचे दे दूंगा। यहाँ पर भी आपको NSDL का ये पोर्टल है, ये थर्ड पार्टी पोर्टल है। यहाँ पर आपको जो है कोई पैन कार्ड भेजने के लिए कोरियर करने की जरूरत नहीं है। जो 3 रोज तक जो लोग भी रजिस्ट्रेशन करेंगे उनको कोरियर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और यहाँ पर आपको आईडी चार्जेस भी आपको बिल्कुल लो प्राइस में मिल जा रहा है। तो जल्दी जाइए, अगर इन सभी परेशानियों से आप बचना चाहते हैं तो इस पोर्टल पर आप रजिस्ट्रेशन कर कर आईडी पासवर्ड ले सकते हैं। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए nice day, good bye, thank you.